हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने वन टू टेन तक की Journal Entries देखी थी। अब हम आगे और कुछ ट्रांजैक्शंस देखते हैं, कुछ एक नई हैं, कुछ एक रिलेटेड है बट मॉडिफाइड रूप में है। तो एक एक करके जरा सभी एंट्रीज पे फोकस करते हैं। Eleventh entry says paid rent rupees ten thousand. Paid rent rupees ten thousand. अब दोस्तों इसका इफेक्ट किस किस पे पड़ेगा? ऑब्वियस सी बात है, रेंट पे करेंगे तो एक रेंट के अकाउंट पे इफेक्ट पड़ेगा और पेमेंट करोगे तो कैश में ही करोगे तो एक कैश पे इफेक्ट पड़ेगा। Rent being our expense should be debited. Cash हमारी असेट्स होती है, पेमेंट करोगे तो कैश चला जाएगा, यानी हमारी असेट्स will decrease. हमें पता है एसेट्स हैव डेबिट बैलेंस, लेकिन अगर डिक्रीज हो रही हैं तो should be credited. Hence rent को डेबिट करना है और कैश को क्रेडिट करना है। So your entry will be rent account debit to cash account ten thousand rupees. Clear था मेरे ख्याल, इसमें कुछ भी नया नहीं था। ये एंट्री हम बहुत बार पहले भी कर चुके हैं। फिर आज क्यों करवाई है वो अगली दो तीन एंट्री से हम देखेंगे कैसे एक दूसरे से ये लिंक होती हैं। Next entry says paid rent in advance. अब क्या इफेक्ट है दोस्तों? Paid rent in advance rupees ten thousand. दोस्तों क्या डिफरेंस आया इलेवेंथ और ट्वेल्थ में? Eleventh transaction says paid rent and the twelfth one says paid rent in advance. Advance word का क्या मतलब है? As we all are aware, before using any services, before taking any services, if you make payment for those, that is called advance payment. यहां क्या था, हमने कोई बिल्डिंग यूज करी, यूज करने के बाद हमने उसका रेंट पे करा, that is rent paid after using any facility. Then it says paid rent in advance, यानी अभी हमने वो सर्विस यूज नहीं करी, हमने वो प्रॉपर्टी को यूज नहीं करा, यूज करने से पहले ही हम उसका रेंट पे कर रहे हैं। It means in accounting advance generally means paid for next year. Advance generally means in accounting paid for next year. That means paid rent in advance means हमने अगले साल का रेंट अभी पे कर दिया। तो दोस्तों अगले साल तो अभी प्रॉपर्टी यूज ही नहीं करी, so before using the property आप पैसे दे के आ रहे हो। अब because you are paying it today, तो डेफिनेटली Cash is going out of your pocket today. तो एक तो कैश पे इफेक्ट पड़ा। अब दूसरी बार बच्चा सोचता है कि रेंट पे इफेक्ट पड़ेगा। नहीं दोस्तों, रेंट हमारा एक्सपेंस तब बनेगा जब हम उसके बदले की सर्विस यूज कर लेंगे। अभी तो हम सर्विस ही यूज नहीं कर रहे, अभी तो हम एडवांस में पेमेंट कर रहे हैं कि भैया पैसे ले ले, हम ये सर्विस फ्यूचर में यूज करते रहेंगे, हम ये प्रॉपर्टी फ्यूचर में यूज कर लेंगे। तो उसके लिए दोस्तों हम टर्म यूज करते हैं प्रीपेड रेंट। प्रीपेड एक्सपेंसेस होते हैं ना, जैसे सैलरी एडवांस में पे करोगे तो it will become prepaid salary, wages advance में पे करोगे it will become prepaid wages. तो प्रीपेड हम प्रीफिक्स कर देते हैं जो इसके नेचर को डिनोट करता है कि it is paid in advance. दोस्तों कैश हमारी एसेट्स है, पे करोगे आपकी कैश नाम की एसेट्स डिक्रीज हो जाएगी, हेंस क्रेडिटेड। प्रीपेड रेंट, जब तक आप ये सर्विस यूज नहीं कर लेते तो एडवांस में पे किया गया पैसा भी आपकी एसेट्स बनता है। तो हमारी प्रीपेड नाम की एसेट्स इंक्रीज हो रही है, डेबिट। इसका बड़ा सीधा सा एग्जाम्पल है बच्चों, हम लोग मोबाइल फोन्स यूज करते हैं, उसमें दो तरीके के सिम कार्ड होते हैं, prepaid and postpaid. All of you are aware about it. Prepaid SIM card पहले आप रिचार्ज कराते हो, उसके बाद आप सर्विस यूज करते हो। तो दोस्तों जब आपने रिचार्ज करवाया, पैसे तो आपने पहले ही दे दिए, वो आपके मोबाइल में बैलेंस के रूप में क्रिएट हो गए। जब तक आप उसे यूज नहीं करोगे तब तक it will become your assets, आपका अधिकार है, आपकी प्रॉपर्टी है, do whatever you want to do with that balance, है ना। तो उसी तरीके से ये एडवांस रेंट भी हमारी एसेट्स है, हमारी प्रॉपर्टी है, क्योंकि हमें राइट है कि हम इसके बदले में या तो वो बिल्डिंग यूज करेंगे जिसका रेंट दिया है, या हमें अपने पैसे वापस चाहिए होंगे। तो जहां पे भी राइट जनरेट हो जाता है it becomes our assets. तो दोस्तों एंट्री बनाओगे prepaid rent account debit to cash account. याद रखना खाली रेंट जो होता है, only rent, it is our expense. That means इस महीने इस साल मैंने प्रॉपर्टी यूज करी, उसके रेंट की पेमेंट कर दी। Prepaid rent becomes our assets, कि अभी टर्म शुरू होने से पहले, प्रॉपर्टी यूज करने से पहले, यानी वो ईयर शुरू होने से पहले ही मैंने उसके रेंट की पेमेंट कर दी। क्लियर है दोस्तों? थर्टींथ पे आओ, देखो क्या कहता है। It says out of rent paid 10,000 earlier Out of rent paid 10,000 earlier, rupees 2,000 belongs to next year. इसका मतलब जो रेंट आप पहले पे कर आए हो, 10,000 पे कर आए हो, उसमें से 2,000 बिलोंग करता है नेक्स्ट ईयर के लिए। तो इसका मतलब ये है कि आज हम कुछ पे नहीं कर रहे, आज तो हम सिर्फ एडजस्टमेंट कर रहे हैं, रेंट तो हम पहले ही पे कराए थे। थोड़ा सा दोस्तों फ्लैशबैक में जाते हैं, सोचते हैं जब आपने ये 10,000 का रेंट पे किया होगा उस दिन डेफिनेटली आपने एंट्री बनाई होगी rent account debit to cash account. जब भी आपने पे किया होगा तो जो रेंट पे करा था उसको आपने एक्सपेंस बनाया होगा और कैश नाम की आपकी असेट्स डिक्रीज हो रही थी इसलिए आपने कैश को क्रेडिट किया था। लेकिन बाद में आपको एहसास हुआ, बाद में आपको पता चला कि भाई ये 10 के 10,000 मेरा इस साल का एक्सपेंस नहीं है, इसमें से 2,000 तो नेक्स्ट ईयर से बिलोंग करता है। अभी हमने सीखा जो नेक्स्ट ईयर से बिलोंग करता है उसको किस नाम से दिखाया जाता है, प्रीपेड के नाम से। और करंट ईयर वालों को किस नाम से दिखाया जाएगा, खाली रेंट के नाम से। तो दोस्तों out of this 10, 2 belongs to next year, that means remaining 8 belongs to current year. हमारी जेब से कैश तो 10 ही गया है क्योंकि पेमेंट तो आप कर आए थे, तो ये तो बिल्कुल ठीक है कि कैश तो 10 ही गया है। बट पंगा क्या हुआ, प्रॉब्लम कहाँ राइज हुई कि out of this 10,000 only 8,000 belongs to current year and 2,000 belongs to next year. लेकिन हमने तो रेंट नाम का एक्सपेंस पूरे 10 का क्रिएट कर दिया, जो गलत है क्योंकि इस साल का एक्सपेंस तो सिर्फ 8 है। तो इसको कैसे ठीक करें, तो 2,000 का रेंट नाम का एक्सपेंस कम कर दो। अब रेंट बीइंग एक्सपेंस डेबिट कर रखा है, कम करोगे क्रेडिट कर दो, तो टू रेंट अकाउंट 2,000। ये किससे बिलोंग करता है, नेक्स्ट ईयर से, इसलिए इसका क्या नाम रखेंगे दोस्तों, प्रीपेड। तो now adjustment entry will become prepaid rent account debit to rent account. Prepaid को क्यों डेबिट करा, क्योंकि हमारी प्रीपेड नाम की एसेट्स इंक्रीज हो गई और हमारा रेंट नाम का एक्सपेंस डिक्रीज हो गया, इसलिए रेंट को क्रेडिट कर दिया। अब तीनों एंट्रीज में ही बेटा एक बारी चेक करते हैं तीनों एंट्रीज के लॉजिक को। पहली कहती थी रेंट पे करा, that means for the current year and you are also paying during the current year. है भी इसी साल का, पे भी इसी साल में कर रहे हो, तो कोई इशू नहीं था एंट्री बनाने में।
Second entry says it belongs to next year. Advance का मतलब ही यहाँ नेक्स्ट ईयर है, तो second entry says it belongs to next year but you are paying it in the current year. तो आप पेमेंट करंट ईयर में कर रहे हो, कैश आपकी जेब से अभी जा रहा है, हेंस कैश is credited. ये बिलोंग अगले साल से करता है, इसका यूटिलाइजेशन हम नेक्स्ट ईयर में करेंगे। तो नेक्स्ट ईयर के लिए कोई भी पैसा आप आज ही भर दोगे, it will become prepaid and it will become your asset. तो एसेट के रूप में हमने उसे डेबिट कर दिया। Now third entry says आज आप कुछ नहीं पे कर रहे, आप रेंट पहले कभी पे कर आए हो टेन थाउजेंड का, ड्यूरिंग the current year ही आपने प्रीवियस किसी डेट पे रेंट पे कर दिया टेन थाउजेंड, लेकिन उसमें से आपको आज पता चला कि all that ten thousand does not belong to current year, out of which some amount belongs to next year. So it's needs to be gets adjusted now कि हमें रेंट नाम का हमने एक्सपेंस दिखा दिया टेन, जिसका मतलब तो करंट ईयर का खर्चा टेन है, बट हम लोगों को पता है ये करंट ईयर का सारे का सारा नहीं है। Out of these two thousand belongs to next year, तो हमें वो पैसा नेक्स्ट ईयर में ट्रांसफर करना पड़ेगा और नेक्स्ट ईयर वाले के लिए हम क्या टर्म यूज करेंगे, प्रीपेड रेंट। इसको रिड्यूस भी करना पड़ेगा क्योंकि इसका मतलब तो करंट ईयर का एक्सपेंस टेन है, तो इसको रिड्यूस करने के लिए rent should be credited by two और नेक्स्ट ईयर का जनरेट करने के लिए prepaid rent should be debited by two. तो दोस्तों इन दोनों में क्या अंतर है, यहाँ पे आप रेंट आज पे कर रहे हो और पे करते समय ही आपको मालूम है that you are not paying for current year, you are paying for next year, इसलिए सीधा सीधा आपने टर्म यूज करी प्रीपेड रेंट। यहाँ पे क्या है, जब आप पे करके आ रहे थे तो आपको नहीं पता था कितना करंट ईयर का है कितना नेक्स्ट ईयर का, तो आपने सबको करंट ईयर का मान के एंट्री कर दी। But later on, later on during the current year you realise कि नहीं भाई इसमें से कुछ तो नेक्स्ट ईयर का था, तो अब उसका इफेक्ट क्या पड़ेगा, करंट ईयर में से रिड्यूस करना होगा और नेक्स्ट ईयर के लिए जनरेट करना होगा। तो नेक्स्ट ईयर के लिए प्रीपेड जनरेट करोगे, it will become your assets, assets को इंक्रीज करने के लिए डेबिट। करंट ईयर के एक्सपेंस को रिड्यूस करोगे, हमें मालूम है expense are always debited, but जब रिड्यूस करना हो तो क्रेडिट कर देते हैं। Hence entry will become prepaid rent account debit to rent account. Clear है?
Next entry says fourteenth, rent due to landlord. Rent due to landlord यानी अभी हमने लैंडलॉर्ड को रेंट देना है, दिया नहीं है। प्रॉपर्टी तो यूज कर ली, एक महीना उसकी प्रॉपर्टी तो यूज कर ली, लेकिन अभी दिया नहीं है। बेटा प्रॉपर्टी यूज कर ली तो रेंट नाम का एक्सपेंस तो बनता ही है हमारा, तो रेंट अकाउंट डेबिट। अगर पे कर देते तो आपकी जेब से कैश भी जाता, कैश भी जाता तो टू कैश लिख देते, लेकिन दोस्तों अभी तो पेमेंट करी नहीं है, पेमेंट करनी है। जब तक पेमेंट कर नहीं दोगे it will become your liability, और लाइबिलिटी के नाम से इनको दिखाओ आउटस्टैंडिंग रेंट के नाम से। तो entry will become rent account debit to outstanding rent. Rent को क्यों डेबिट करा? क्योंकि हमारे लिए एक्सपेंस है, हमने सर्विस यूज करी है, पेमेंट करनी चाहिए। करो नहीं करो वो एक अलग बात है, पेमेंट ड्यू तो हो गई, hence rent account debit. Payment कर देते जेब से कैश चला जाता तो टू कैश लिखते, लेकिन अभी हमने पेमेंट नहीं करी है इसलिए टू कैश ना लिख के we will use the term outstanding rent. It will create our liability. ये हमारी लाइबिलिटी को क्रिएट कर रहा है। जैसे क्रेडिटर लाइबिलिटी होते हैं वैसे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस भी आपकी लाइबिलिटी होते हैं। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है दोस्तों बैंक चार्जेस। भाई हम लोग अपना बैंक में अकाउंट रखते हैं और बैंक हमें वेरियस फैसिलिटीज प्रोवाइड करता है। उसके लिए कह रहा है कि बैंक ने चार्जेस काट लिए 1500। अब ये तो समझते ही हो ना, bank charges, bank will take charges from us, हम थोड़ी लेंगे बैंक से चार्जेस, बैंक हमसे लेगा। अब ध्यान रखना दोस्तों, जब भी बैंक हमसे चार्जेस लेता है हमारे अकाउंट में से पैसे काट लेता है, हमारे घर नहीं आता पैसे मांगने, हमारे अकाउंट में से डिडक्ट कर लेता है। तो किस किस पे फर्क पड़ता है? एक तो हमारे बैंक बैलेंस पे फर्क पड़ता है, और ये बैंक चार्जेस नाम का हमारा एक एक्सपेंस क्रिएट होता है। तो दोस्तों जब बैंक आपके अकाउंट में से पैसे काट लेगा, your bank balance will increase और डिक्रीज? Definitely decrease. तो हमें मालूम है हमारा बैंक में रखा हुआ पैसा is our assets, और जैसे ही बैंक काट लेगा पैसे our assets will decrease, hence bank account should be credited. जबकि बैंक चार्जेस ये हमारे लिए एक्सपेंस है और being expense it should be debited. So दोस्तों एंट्री बनेगी Bank charges account debit to bank account. जैसे कोई भी एक्सपेंस पे करते हो, सैलरी पे करते हो तो सैलरी डेबिट कर देते हो, रेंट पे करते हो तो रेंट डेबिट कर देते हो। उसी तरीके से बैंक चार्जेस पे करे तो बैंक चार्जेस डेबिट कर दो। बस बस समझने वाली बात सिर्फ ये है कि बैंक चार्जेस के पैसे कैश में पेएबल नहीं होते, ये आपके ऑटोमेटिकली बैंक अकाउंट से ही डिडक्ट हो जाते हैं। हेंस बैंक में रखा आपका पैसा रिड्यूस हो जाता है, आपकी एसेट्स रिड्यूस हो जाती है, इसलिए हम उसे क्रेडिट कर देते हैं। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन कहती है 16, proprietor withdrew for his personal use cash rupees 2000 and goods worth rupees 10,000। इसका मतलब प्रोपराइटर अपने पर्सनल यूज के लिए दुकान से कैश भी उठा के ले गया और गुड्स भी उठा के ले गया। तो किस किस पे फर्क पड़ेगा बेटा? एक तो कैश पे, एक गुड्स पे और एक प्रोपराइटर उठा के ले गया। इसके लिए हमें टर्म यूज करते हैं ना, ड्राइंग्स। जब जब ऑनर बिजनेस में से कुछ भी निकाले for his personal purpose will be treated as drawings. अब फटाफट दुकान पे बैठो, दुकान के बारे में सोचो। कैश, दुकान में रखा हुआ कैश हमारी एसेट्स है। अगर ऑनर इसे ले जाएगा तो हमारे बिजनेस में से पैसा कम हो जाएगा, our assets will decrease, hence must be credited. Goods को समझना बेटा, बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है गुड्स। ये गुड्स कौन सी हैं जो वो उठा के लेके जा रहा है? ऑब्वियसली वो गुड्स हैं जो दुकान में पड़ी हैं। दुकान में कहां से आई थी? हमने खरीदी होंगी। जब खरीदी थी तो हमने इसे परचेज बना के दुकान का एक्सपेंस बनाया होगा, परचेजेस के नाम से दुकान का एक्सपेंस बनाया होगा। लेकिन अब क्या ये गुड्स दुकान के पर्पस पे यूज हो रही है? क्या ये बिजनेस पर्पस पे यूज हो रही है? नहीं, क्योंकि अब हम इसे सेल के लिए तो यूज करेंगे नहीं। इसे तो कौन लेके जा रहा है? ऑनर अपने घर लेके जा रहा है। तो these will no longer be with the business. तो अब ये गुड्स बिजनेस के साथ नहीं रहेंगी। तो बिजनेस में आई जरूर, लेकिन बिजनेस ने इनका यूज तो किया ही नहीं, ना यूज करा ना रीसेल में यूज करा। इसको तो कौन उठा के ले गया? ऑनर। तो now this goods will no longer be expense of business. अब ये बिजनेस का खर्चा नहीं बचेंगे। याद है ना, जब खरीदी होंगी तो आपने गुड्स को परचेजेस के नाम से एक्सपेंस बनाया होगा और एक्सपेंस बना के डेबिट करा होगा कि मैं इस गुड्स को बेचूंगा, इससे पैसे कमाऊंगा। लेकिन अब तो आप इस गुड्स के ऊपर अपना राइट ही लूज कर रहे हो, क्योंकि उसे कौन लेके जा रहा है? Owner. So this goods are going out of business.
So it will now not be any property of the business. तो जो बिजनेस में इस पे जब पैसे खर्च करे थे, इन्हें एक्सपेंस बनाया था, अब वो एक्सपेंस खत्म हो रहा है तो क्रेडिट कर दो। ड्राइंग्स, ड्राइंग्स के बारे में हमने पढ़ा ही था, ड्राइंग्स हमेशा डेबिट होता है और इसको ऐसे समझें कि वो कैपिटल को रिड्यूस करने का काम करता है। कैपिटल है वो क्रेडिट बैलेंस और anything which will reduces capital will have opposite balance. Hence entry will become drawings account debit to cash account और टू परचेजेस अकाउंट। कैश कितना गया दोस्तों आपके पास से? 2000। गुड्स कितने की गई? 10,000। अल्टीमेटली ड्राइंग्स कितने हो गए? 12,000। So entry will become drawings account debit to cash, क्योंकि कैश नाम की असेट्स जा रही है, टू परचेजेस, क्योंकि परचेजेस नाम का जो एक्सपेंस था जब हम गुड्स खरीद के लाए थे तो दुकान का एक्सपेंस क्रिएट हुआ। But now these goods are not being used for business purposes, hence it will not be considered as business expense. तो उसको रिड्यूस कर दो और शिफ्ट कर दो ड्राइंग्स में। तो entry will become drawings account debit to cash account to purchases account. Clear है दोस्तों? देखिए बच्चों, सेवनटीन्थ ट्रांजैक्शन क्या कहती है? Goods for rupees fifty thousand were given away as charity, जिनका सेल्स प्राइस है 60,000। भाई सुबह सुबह अपनी दुकान पे बैठो, बिजनेस पे बैठो, कोई मांगने वाला आया या इन दिनों में कोविड की सिचुएशन में आपने कहा चलो यार थोड़ा पब्लिक वेलफेयर पे खर्च करते हैं, तो आपने अपनी दुकान से कुछ सामान उठाया। सपोज कर लो डिपार्टमेंटल स्टोर है आपका, ईटेबल्स का काम है, आपने कुछ ईटेबल्स उठाए और नीडी पीपल को जाके दे दिए, आपने उनको खाने पीने के लिए दे दिए। अब भाई यहाँ पे आप गुड सेल तो नहीं कर रहे हो, सेल तो वो होता है ना जिसमें बेचे और पैसे आए। अब यहाँ पे आप उनसे पैसे थोड़ी ले रहे हो, आप तो चैरिटी के रूप में दे रहे हो। तो sales price is of no use, sales price को मत देखना। तो किस किस पे इफेक्ट पड़ेगा बेटा? हम गुड्स दे के आ रहे हैं तो एक फर्क गुड्स पे पड़ेगा और चैरिटी के रूप में दे रहे हैं तो दूसरा इफेक्ट चैरिटी पे। ये कौन सी गुड्स हैं दोस्तों? जो हमारी दुकान में पड़ी थी। कहां से आई थी? परचेज करी थी। जब परचेज करी थी तो आपने इसको परचेजेस नाम का एक्सपेंस बनाया था? जी बनाया था, लेकिन अब तो ये आपका परचेजेस नाम का एक्सपेंस ही नहीं बचा, क्योंकि अब आप इसको बिजनेस पर्पस में तो यूज कर नहीं रहे। तो as purchases expense it is reduced, And because it is reduced it will be credited. अब आपका चैरिटी नाम का एक एक्सपेंस क्रिएट हो रहा है, चैरिटी नाम का एक्सपेंस क्रिएट हो रहा है तो उसे डेबिट कर दो। तो entry will become charity account debit to purchases account. तो सीधी सीधी सी बात है, वो खर्चा जो अभी तक परचेजेस के नाम से जाना जा रहा था, क्योंकि वो बिजनेस में डायरेक्टली यूज नहीं हो रही गुड्स, इसलिए हमने उसको शिफ्ट कर दिया और उसमें किस नाम से दिखा दिया, चैरिटी के नाम से। तो आपका चैरिटी नाम का एक्सपेंस क्रिएट हो गया, जबकि आपका परचेजेस नाम का एक्सपेंस रिड्यूस हो गया विद द कॉस्ट प्राइस, जितने में हमने खरीदी थी। सेलिंग प्राइस का यूज सिर्फ और सिर्फ तब करना है जब गुड्स सेल हो रही हों। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन कहता है बच्चों eighteenth, goods worth rupees 25,000 were distributed as free samples. कुछ रुपए की गुड्स आपने फ्री सैंपल के रूप में बांट दी। भाई बड़ी सीधी सी बात है, कोई भी दुकानदार, कोई भी बिजनेसमैन अपनी गुड्स को सैंपल के रूप में क्यों बांटता है? ताकि वो अपने माल की, अपने माल की क्वालिटी की एडवर्टीजमेंट कर सके और उसके दम पे अपना माल बेच सके। तो इस फ्री सैंपल में बांटे गए चीजों को हम एडवर्टीजमेंट के नाम से जानेंगे। तो उसका इफेक्ट किस किस पे पड़ेगा बच्चों? एक तो गुड्स पे और एक एडवर्टीजमेंट पे। तो आपका गुड्स नाम का एक्सपेंस रिड्यूस हो जाएगा, क्योंकि वो गुड्स आपके बिजनेस में तो यूज हो नहीं रही, तो इसको रिड्यूस करने के लिए क्रेडिट कर दें। आपका एडवर्टीजमेंट नाम का एक्सपेंस क्रिएट हो रहा है, उसको क्रिएट करने के लिए डेबिट कर दें। तो entry will be advertisement account debit to purchases account. इसमें दोस्तों देखो क्या हो रहा है, नया कुछ नहीं हो रहा, सिर्फ एक्सपेंस अपना रूप, अपना घर चेंज कर रहा है। अभी तक वो एक्सपेंस परचेज के नाम से जाना जाता था, अब हमने उसको परचेजेस में से शिफ्ट कर दिया एडवर्टीजमेंट पे। नेक्स्ट नाइनटीन्थ, ये one of the most important entries है और थोड़ी सी मुश्किल भी है, जरा ध्यान से देखेंगे। कहता है goods worth rupees 1 lakh were destroyed by fire. Insurance company admitted and paid claim for 60% amount only. भाई आपके गोडाउन में आग लग गई और 1 लाख का माल डिस्ट्रॉय हो गया। तो पहले सिर्फ फोकस यहीं रखते हैं, एक आग लगाते हैं और जिसमें माल डिस्ट्रॉय करते हैं।
आपके गोडाउन में आग लगी और गुड्स डिस्ट्रॉय हो गई, किस किस पे फर्क पड़ेगा? एक तो गुड्स पे फर्क पड़ेगा और ये आपके लिए नुकसान क्रिएट हो रहा है, इसको नाम देंगे लॉस बाय फायर। क्या नाम देंगे? Loss by fire. तो गुड्स आपकी कम हो रही है, जल गई, हेंस आपका गुड्स नाम का एक्सपेंस तो रिड्यूस हो गया, उसको रिड्यूस करने के लिए क्रेडिट, और ये आपका लॉस नाम का, लॉस बाय फायर नाम से एक लॉस क्रिएट हो गया। हमें पता है लॉस और एक्सपेंस का नेचर सेम होता है, वो बात हो रहा है, मीनिंग में डिफरेंस है। एक्सपेंस वो है जब हम कोई पैसे खर्च करें, जब हम कोई रिसोर्स दें, लेकिन बदले में कोई फैसिलिटी मिले। अब इसके बदले में तो कोई फैसिलिटी थोड़ी मिलेगी, तो it will be called a loss, और लॉस को हमेशा डेबिट किया जाता है। तो दोस्तों पहली एंट्री इसमें बनाओगे गुड्स जलाने की, loss by fire account debit to purchases account 1 lakh. तीनों ही एंट्री में सिमिलैरिटी देख लो, चैरिटी के रूप में गुड्स दी, एडवर्टीजमेंट के रूप में गुड्स दी, और यहाँ पे गुड्स डिस्ट्रॉय हो गई। तीनों ही सूरत में आपकी गुड्स रिड्यूस हो रही है, बट सेल नहीं हो रहे, रिड्यूस तो हो रहे हैं, सेल नहीं हो रहे, इसलिए हमने परचेजेस को क्रेडिट कर दिया क्योंकि हमारा गुड्स नाम का एक्सपेंस रिड्यूस हो रहा है। ये चैरिटी में कन्वर्ट हो रही थी इसलिए चैरिटी नाम का एक्सपेंस बना दिया। यहाँ एडवर्टीजमेंट में कन्वर्ट हो रहे हैं, एडवर्टीजमेंट नाम का एक्सपेंस बना दिया। यहाँ लॉस हो गई है तो लॉस बाय फायर नाम का एक्सपेंस बना दिया। क्लियर? ये ए पार्ट मैंने इसलिए लिखा क्योंकि इसकी मल्टीपल ट्रांजैक्शंस होंगी। ये तो हुआ पहले माल जलने की ट्रांजैक्शन, गुड्स जल गई। आगे कहते हैं इंश्योरेंस कंपनी इसका क्लेम एडमिट किया और पे किया 60%, लेकिन भाई इंश्योरेंस कंपनी को अपने आप थोड़ी पता चलेगा कि आग लग गई, हमें बताना होगा। हमने इंश्योरेंस करा रखा था गुड्स का, हमने इंश्योरेंस वालों को फोन किया, भाई ऐसे ऐसे आग लग गई है, तो अब हम अपने पैसे मांगेंगे इंश्योरेंस से। कितने मांगोगे? कॉमन सेंस कहती है जितने का मेरा नुकसान हुआ है मैं तो सारे ही मांगूँगा, तो मैं इंश्योरेंस वालों से कितने रुपए मांगूँगा? 1 लाख रुपीस। इसका इफेक्ट किस किस पे पड़ेगा? एक तो पड़ेगा बच्चों इंश्योरेंस कंपनी पे, और एक इफेक्ट पड़ेगा लॉस बाय फायर पे। कैसे? मैं इंश्योरेंस कंपनी से कहूँगा कि भाई इंश्योरेंस करवाता हूँ तो आप मुझे ये पैसे दो, they will become my debtor. मैं इनसे पैसे मांगूँगा तो my debtor will increase, that means my assets will increase, so they must be debited. और जो अभी मुझे नुकसान हुआ था लॉस बाय फायर, अगर उसके पैसे मुझे इंश्योरेंस कंपनी से मिल जाएँगे तो मेरा नुकसान कंपनसेट हो जाएगा।
तो मेरे लिए नेट नेट तौर पे सोचूं तो कोई लॉस बचेगी ही नहीं। तो मेरी लॉस जब हुई थी तो मैंने डेबिट कर दिया। अभी कंपनसेट होने जा रही है, कंपनसेट होने जा रही है तो उसे क्रेडिट कर दो। तो एंट्री बनाओगे insurance company account debit to loss by fire. फिर मैं तो पूरे ही पैसे मांगूँगा ना, तो insurance company will become my debtor और लॉस बाय फायर नाम का मेरा लॉस रिड्यूस हो रहा है, इसलिए मैंने उसे क्रेडिट कर दिया। तो मोटी मोटी तौर पे बात हुई, मेरी गुड्स जल गई और जिसके बदले के पैसे मुझे कौन देगा? Insurance company. लेकिन सी पॉइंट कहता है इंश्योरेंस कंपनी एडमिट कर रही है और क्लेम दे रही है आपको 60%। That means out of 1 lakh they are paying me only 60,000। तो बाकी का 40,000 नहीं दे रहे, वो नहीं दे रहे तो वो मेरे लिए फायदा होगा नुकसान होगा? Definitely loss. किस किस पे इफेक्ट पड़ेगा? एक तो इंश्योरेंस कंपनी से पैसे मिल रहे हैं तो एक इफेक्ट पड़ेगा इंश्योरेंस कंपनी पे। दूसरी बात दोस्तों याद रखना, इंश्योरेंस कंपनी जो भी आपको क्लेम देती है वो चेक के थ्रू देती है या डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करती है। मतलब कैश में पेमेंट नहीं होती, इसकी पेमेंट बैंकिंग मोड से ही होती है। लेकिन जितने मिलने चाहिए थे क्या सारे मिले? नहीं, कुछ कम मिले। कम मिले तो नुकसान हुआ, और इस लॉस के लिए तीसरा कौन सा अकाउंट इफेक्ट पड़ेगा? Profit and loss. तो दोस्तों इंश्योरेंस कंपनी ये हमारी डेटर बन रही थी, हमने पैसे लेने थे, अब उसने पैसे दे दिए, पैसे दे दिए तो our debtor will reduce, debtor reduce हो रहे हैं यानी हमारी एसेट्स रिड्यूस हो रही है तो शुड बी क्रेडिटेड। पैसे आ रहे हैं, हमारा बैंक बैलेंस बढ़ रहा है यानी हमारी एसेट्स क्रिएट हो रही है तो should be debited. Profit and loss, ये आपको प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है? डेफिनेटली लॉस हो रहा है। लॉस की सूरत में it, it should also be debited. तो entry will be bank account debit, profit and loss account debit to insurance company. तो दोस्तों बैंक में हमारे पास आए 60, लॉस हुआ 40 और इंश्योरेंस कंपनी से हमारा क्लेम एडमिट हो गया, क्लेम क्लियर हो गया 1 लाख। ठीक है दोस्तों, तो तीन बातें आई। पहले आग लगाओ, आग लगाओगे तो गुड्स डिस्ट्रॉय हो जाएँगी, लॉस बाय फायर नाम का एक अकाउंट जनरेट हो जाएगा। फिर इंश्योरेंस वालों से पैसे मांगो, आपकी लॉस कंपनसेट हो रही है, इसलिए लॉस को रिड्यूस कर दो और इंश्योरेंस वालों को डेटर बना दो। अगर वो सारे ही पैसे दे देते फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं थी, पैसे आ जाते, डेटर रिड्यूस हो जाते, एंट्री बना देता मैं बैंक टू इंश्योरेंस कंपनी। लेकिन अभी कुछ कम मिल रहे हैं, कम मिल रहे हैं तो लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है तो प्रॉफिट एंड लॉस को डेबिट कर दो। और गलती से मन में ऐसे सोचना मत कि क्या पता ज्यादा मिल जाते, जितने का लॉस होगा उससे ज्यादा इंश्योरेंस कंपनी आपको कभी देगी ही नहीं। क्लियर है दोस्तों? चलो जी, coming back to moving to our last transaction, twentieth one, it says goods worth rupees fifty thousand and cash worth rupees twenty thousand were stolen by an employee. अब हमारी दुकान का एक नौकर कुछ रुपए की गुड्स और कुछ रुपए का कैश उठा के ले गया, चोरी करके ले गया। किस किस पे इफेक्ट पड़ेगा भाई? गुड्स चोरी हो रही है तो गुड्स पे, कैश चोरी हो रहा है तो कैश पे। ये आपके लिए फायदे की बात है, नुकसान की? तो इसलिए इसको लिख दिया लॉस बाय थेफ्ट। जैसे अभी डिस्ट्रक्शन हुई थी बाय फायर तो हमने नाम लिखा था लॉस बाय फायर, अभी चोरी हो रही है तो नाम लिखेंगे लॉस बाय थेफ्ट। तो दोस्तों गुड्स, हमारे यहाँ गुड्स आ रही हैं या जा रही हैं? ऑब्वियसली जा रही हैं। कौन सी गुड्स हैं? जो हमारी दुकान में पड़ी थी। कहां से आई थी? परचेज करी थी। परचेज करी थी तो परचेज नाम का एक्सपेंस बनाया होगा, लेकिन अब बिजनेस पर्पस में तो यूज ही नहीं हो रही, ये तो चोरी हो गई, तो हमारा परचेज नाम का एक्सपेंस रिड्यूस हो गया। रिड्यूस करने के लिए क्रेडिट कर दो। कैश, कैश हमारी असेट्स होती है, चोरी हो गई, रिड्यूस हो गया, रिड्यूस करने के लिए इसे भी क्रेडिट कर दो। और loss by theft, loss by theft हमारा क्या होता है? लॉस ही हमारे लिए। Being loss it should be debited, so entry will become loss by theft account debit to purchases account और टू कैश अकाउंट। भाई गुड्स कितने की डिस्ट्रॉय हुई थी दोस्तों? मेरे ख्याल फिफ्टी थाउजेंड की गुड्स थी और ट्वेंटी थाउजेंड का कैश था, तो अल्टीमेटली हमारा लॉस कितने का हो गया? Seventy thousand. So entry will become loss by theft account debit to purchases account to cash account. Clear है दोस्तों ये सारी ट्रांजैक्शंस? अच्छे से वीडियो को देखना, एक एक एंट्री के लॉजिक को समझना एंड डेफिनेटली उसके बाद ये जो असाइनमेंट भेज रहा हूं इसे करना। Thank you.